दुनिया ने किसका राहे सना में दिया है ताथ तुमगी चले चलो योही जब तक चली चले ये है आसाम में बहते होई ब्रहुपुत्रा नदी दुलन की मांग की सिंदूर की तरह ये आसाम की शोभा है इसका पवित्र जल लाखों हिंदूस्तानियों को जीवन दान करता है लेकिन हर साल बारिश के मौसम में यही नदी मौत का पैगाम बन जाती है इसी तरह 1926 में जब बर्साथ का मौसम आया इसी तरह जाती है कर दो कर दो कर दो मा देको न मा देखो कितना पानी है कुछ नहीं है, अरे लिटा, ये तो बार आ गई है नथो, चंपा, नालो, घर में कोई नहीं मा, सब चले गए कुछ चलेगे, हमने अपिला छोड़को चलेगे अब क्या होगा मा? क्या होगा? कुछ नहीं होगा, मेरे बजW rêde सब तप मरे तमीता में तुझे कच नहीं मंतुगे टूपते है, टूपते है तुझे के मारी लगाका टुभूँगे आयं मेरे बज़ा मेरे बज़धा मेरे बज़धा करने चाळोंगे जिसे पतुड़ी? जिसे पतु़ सुच़ी? आरी, आरी जोफ़ी? आरी नेगी? इस जो भारी हुरने के झेए! आरी है, आरी, आरी! आरी, आरी! जाबी, जाबी कौन? पुर्शोतम भया देव की मौहन तुम लोग आगए हाँ जान की बहन, हम तुम्हे लेने आया है नो तेयार है, चलो हमारा गाहन तु पानी की भेट हो चुका है घड़ी दो घड़ी में यहां भी तबाई हो जाईए जो बतनसीब पहले ही तबाई हो चुके है उन्हें बाढ़ क्या तबाई करेगी तुम लोग तु आई गया हो तो इस मासुम बच्ची का ख्याल करो जिसका बाप पहले ही जल बसा हो और माँ थोड़े ही तेर में मौह मौरनी वाली है अब करना हो जानकी पहन मीथा तो हमारी उसी दिन हो गई थी जिससरी को ने और मॉखन के साथ थी सगाई क्या मैं तो उसी दिन से इससे अपनी बहु समझ लगां उस दिन मैं इससे बाप से दोरों की शादी करने का वाइदा किया में अगर मीता की मांग में से दिन दूर देख लो तो मेरा आखरी वक्त आसान हो जाएगा कैसी बाते करती हो जान की बेहन तुम ज़रूर जल्दी अच्छी हो जाओगी अगर तुम लोग यही चाहते हो कि मैं कोई दिल पर पोच लेकर न चाहू तो अभी इसी वक्त मेरे सामने इन तोनों की शादी करता हो मगर अभी यह शादी का क्या वक्त है यहां से बच करते हैं चैन से बैठेंगे वहाँ शादी भी कर देंगे अगर वहाँ पहुचने तक जिंदगी ने मेरा साथ न दिया तो अगर वहाँ खा बचाने तो अगर अगर ऑफ़े ने उसी अगरा शाया शादी करते हैं जिज़ाता है खेटली तख्वीर आपके खेटली तख्वीर आपके झाल झाल हुआ झाल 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 आप चिंता न किजे, हम उन्हें दूलने पूरी कोशित करेंगे इस कैमेरे में उनकी तश्मीरें से उनके प्रिंट निकलवा कि उनको देखेंगे तुछाथ पहचानने में तुछारा हो पजाईगे जानकी में नीतान मुखन के साथ तुम्ले चरीएगे हमने बहुत पलाश किया, मगर अपसोस इन बच्चों का कोई पता नहीं चीए लोग दरिया में से मूते निकालते हैं, हम अपने मूते डुबोचे जिस तरह एक कुम्हार मिट्टी से अपनी पसंद के साचे ढालता है कुद्रत भी कभी कभी इनसान की तक्दिर के साथ ऐसा ही करती है कर द송 लोग कर दो दोग कर दोग कर दोग कर दोग मुआता है बार बार निख यहाग है खहरो है, जला, बार निख खनी है कहिते हैं, कि जल गॉग। और पिछली घटनाओं के चौदा साल के बाद कलकत्य शहर में आज भाजों की वही पूरण माशी है जिसकी तुफानी राद हमारे चांद को ले डूडी इन चौदा बरसों में किस्मत ने क्या-क्या रंग नहीं दिखाए लुटा हुआ धन हजारों गुणा होके वापस मिला रूटे हुए दोस्त अपने आप मंदे खोया हुए इसमों मंजों ने हमें अपने आप ढूंग लिया लेकिन मन का हो गया हुआ चैन जो तुम दोनों अपने साथ ले गए आज पक वापस में लिए तुम जानते हो वो मन का गया हुआ चैन तुम्हारी माँ अब दौलत से करीबने चाहते है नौसा उर्पया क्या नरोतन बेटा मन का चैन नौ लाक में मिले तुभी सस्ता है लौसा नौसा नौसा था यह दी प्रसका इसन्स का चैन दाइन जोड़ी को हम अपना बव और मेरे जश्वाटन को अपन बेटे नौसा रखिये हैं की जान लपता के रितिकरॉनावपनाणिए जिसको ब्वाइवाद ही जिसको ब्लकिल रिक है। क्या है यल्यगू कर रोपे और न्यगुनात दुह करें यां revise दिल से हुआ है यख़ी जुनाईपनाः Hotel optimize was н Song अभी नहीं गता तर्म्रा कि निए और और 500 द्यसमें नहीं नहीं मुझे उत्म के वायदे पर इतबार आ जाता है मेरा मन कहता है कि आज उत्म जुरूर आएगा और अपनी बीवी के साथ तुम्हारा मन तो पहले भी यही कहता था खेर अगर तुम्हारी यही मर्जी है तो आज शाम तक इंतिदार कर लो अगर वो लोग ना आए तो हम कल तुम्हों बुला लेंगे बुलाने की तकलीफ क्यों करते हैं डैडी कल तक हम यहीं क्यों ठेर जाए नहीं ठेरने की जुरूरत नहीं है तुम घर जाके आराम करो आपके हुक्म सर आखो पर डैडी लेकन आराम तो हमें आपके चर्णों में ही मिलता है चर्णों मिला, गो नमस्ते माताजी, नमस्ते ज़ी ठीटे रहो देवकी, तुम पर मुझे कभी दया है अरे खोए हुए राम और सीता का बहरूप बराकर ये अपना चम्झाना है तो क्या उत्तम और क्या नोत्म ऐसा न कहिए ना जाने क्यों मुझे उत्तम में अपना मौन दिखाए देता है कल कर तुम ये कहोगे कि उत्तम की बीवी में तुम्हें अपने अमीता दिखाए देता जरूरत है एक खुबसूरत नौजवान लड़की की जो नाजने में विजें ठीमाला गाने में लटा अमंगेश कर और एक्टिंग में मधुबाला को मात कर सके अरे वाज है है साठेाँ कि छारसो महानक साठेज हाँ सो नहीं रूपा दीदी याड़ाएसो सिर्फ औराइसो अराइसो नहीं मीताँ तारे चार सो, ये नई नौकरी का इश्तिहार है, और तू, तू तो केकी मंजिल वाली नौकरी के फाब देख रही है, क्यों ना देखो, कर फटा फट इंटर्वी हो गया, और आज शाम को पांच बजा अपॉइंटमेंट ले क्यों मिल जाएगा, अरी पदली, उस लेटर वा और गाने में लता मंगेशकर, और एक्टिंग में मधुवाला, मैं अप्ठाना नहीं, अरी ऐसा जिवाना तो किसमस से मिलता है मीता, चल चुट्की में तयार हो जा, अभी जाएगी तो दस बजे तक तो पहुंचे जाएगी, अब कौन जाएगा खांक छाने, नोकरी तो मिल ही गई है, अरी वो नोकरी छीन तो नहीं जाएगी, महां तो पांच बजे जाना है, अरी खुद्रत, हाथ और पैर में भी कितना फर्थ है, पैर नाची तो साड़े चार सो, अम मैं जो दफ्तर में महीने भर उंगलियां ताइप रैडर पर नचाती रहूं, तो सिर्फ दो सो, अरी तू अभी तक लेती है, चल उट, जल्दी से तयार हो जा मेरी बच्ची, मैं बच्ची हूँ, मैंने का भाया जी, यहां को उस्तम तुमार परवाना करके रहते है, अरे वो तो यहां का नमबरी देट है, अच्छा महीना हमारा दूद पीकाए, जब जूटा वादा केके हमको फूल पीता है हमारा, अच्छा, तो आप है वो बीबी जी, हम तो तोरे मरत का विल्कुल गुलब समझे प्राइन है, पर उस्तम बादू तो भच्चे कहात है, कि हमार बीबी यही है, मुलुक से फैठा लेके, मगर मगर वगर कुछ नहीं बीबी, पंज़ा का दूद लेके उपे हमार जिदास्त चुपता कहिती हो, हम वक मुलुक जाना है पनी जोलुक पाम, आज उस्तम कहने तक यही ठैरो और अगर वो क्राय ना दे उसका समान उठाके ठैरे पर फैंग देगा लेकिन मुखंजीत का बच्चा रहा तो पैने आता का रहा है अभर्यू वुट प्के से काा रहू है two पर अप्रश से पादो तुन को पर मात को सब्था है मारादा। शुकर है वो खान का बच्चा चला गया और मैं भी चली ओओ आप कहां जा रही हैं दिवी जी हमारे बॉस उस्तम बाबू को नहीं मिलेंगी मिले बगर दर्शन हो गये उनके उनके दर्शन तो बड़े दुरलब हैं लेकिन मुझे तो हसी आती है आपके भूले पन पन माल्म होता है या आपने हमारे इस किरय की के किस्ते को सट जान लिया यह तो हमारे ड्रामे के सिर्फ grand rehearsal थी हाहाँ और दूदवाला भईया भी रेल्सल तो क्या यही स्वर्ग निवास है? बात यह है, मेरे पिताजी का स्वर्ग वास यहां हुआ था तब इसे मेरे बॉस ने उनकी काईन मेम्मरी में इस जगह का नाम स्वर्ग निवास रख दिया है अच्छा तो आपके बॉस कहां मिलेंगे? Head office में, this is our brunch office. आई आई आपको लेचे लोगे, पैक्टेए, हरियाँ! वास, सजार जी किल्डेपैसे होगे? वारा नहीं हो बाच्छा वारा नहीं किसरा होए रहा है? सबस्रीकाल यह है यह तो ड्रामेटिक हाल है जी हाँ, बात यह है, इस हाल का हाल कुछ पतला है इसलिए हमारे बास ने इसे दिन के लिए किराय पर ले रखा है आप छोड़िये इन बातों को, आई आई हमरे साथ, आईए आईए मैडम, आईए आईए, आईए न्यूबे मगर हम में गेट से क्यों नहीं जाते? मैडम, माफ समझती नहीं बात यह में गेट हमेशा बंद रहता है क्योंकि लड़कियां डिस्टरब करने से बास नहीं आती इसलिए हमारे बास खुद भी इसी चोड़ दर्वाजे से आते और जाते आईए हमी चले आईए, आईए यूबे लाइग इट ड़निया मत आईए, आईए, गबरा ये नहीं मेरे साथ आईए गिम्मी यूर हैंड आईए, आईए, आईए आईए, आईए, आपके होने वाले पास आईए, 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 आईए ये कौन सा बक्त है सुने का ओ मेम सहाब, आर्टिस्ट और चोर अकसर रात कुछ जाकते हैं और दिन में सुते हैं और हमारे बास तो इतने बड़े आर्टिस्ट हैं कि दिन रात सोते हैं तो फिर जाकते कप हैं? जब आप जगाएंगी मैं? हाथ मैंने कहा पर्वाना साहाब ऐसे जगा कर तो अड़ाई सो लग्या पील हो चीए टेस्ट में क्या मतलब में साहाब इम्तिहान से पहले स्टूरेंट को उसका परचा बता देना है तो कानून के खिला लेकिन मेरा जी चाहता है कि मैं आपके लिए सब कानून तोड़ दूँ ना चाहता हूँ आपको ये नौकरी मिल जाए इसलिए अर्थ है कि कलाकार को कलाकारी से जगाईए मेरा मतलब है कि आँखों में आँखों में मस्ती गले में सोथ और पाउ में पाईल की जंका की आवास से यू ना चीए हाहा लेजिए ये किसली ये सोदर आवास तो आपके पास है ही ये साथ के लिए अच्छा तो ये बात है यही तो बात है में साब अगर पाईल की जंका सुनकर बास जाए तो समझे चाराने काम बन गया और अगर आवास सुनकर आपकी तरफ खिचके आ जाए तो आठाने और अगर आपको दिखके मुश्करा दे तो बाराने और अगर जूम कर मसो कर खुद गाने लग जाए तो बस फिर कहना ही क्या बात क्या आपके नपने पके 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 इतनी सिपाथ तो फिर जगाईए साथ मैं सोच जगाती हूँ ओके ओके कि फिर जगाईए साथ पके पके दो बार झाल चृह और उग्पको सबस्टों करले कर समय है हमने देखा है तुन्हे ऐसा गुमा होता है हमने देखा है तुन्हे ऐसा गुमा होता है आख मिलती है तो क्यों दर्द जवा होता है हमने देखा है तुन्हे ऐसा लगता है के हमदम मेरा वापस आया मेरे जीवन पे महाबत का नशा साचाया दिल में चलने लगा फिर हुसन का राशन साया हमने देखा है तुन्हे जाने क्यों दिल मेरा पर्द मते जुके जाता है जाने क्यों दिल मेरा हदमों पे जुके जाता है कोई पिछडा हुआ साथी मुझे यादाता है आज सदियां की मुना का जाता है आज सदियां की मुलाकात निकल आई है जैसे तूपानों से बारात निकल आई है दिल में रहती थी वही बात निकल आई है हमने देखा है तुम्हें हमने देखा है तुम्हें ऐसा गुमा होता है आँखों मिलती है तो क्यों धर्द जमा होता है हमने देखा है तुम्हें जी चाहता है कीचनों तस्वीर आपकी जी शुक्रिया नजाने क्यों पहली नजर में आपको देखकर खो गया ऐसा लगता है जैसे मैं आपको जनम जनम से जानता हूं आपको देखती ही मेरे दिल में शेहनाईयां बज उठी पांग खूद पखुद नाजने लगे ऐसा लगता था जैसे मैं कोई सपना देख रही हूं शायद मैंने भी कोई सपना देखा था और उस सपने में देखी हुई वो सूरत जिसकी परचाई अभी तक मेरे दिल में तैर रही है वो सूरत आपसे बहुत मिलती जुलती है यह आपका वहम है काश मैं इस वहम को सच बना सकता कैसाल की है उमर तुम्हारी जो यह पूछा वो कहने लगे चार मिला दीजिये दसमें चार नहीं साथ मिलाईए दसमें चश्मे बद्दूर इसका यह मतलब होगा कि आप सतर बरस की हैं पिर तो मैं आप से दो बरस छोटा हूं आप मजाग फर्मा रहे हैं मुझसे जी मजाग तो खुदरत ने मुझसे फरमाया है मेरे बापुजी कहते थे जब मैं चार-पांच साल का था तो उन्होंने मुझे एक ऐसे हादसे से बचाय था जिससे मैंने एक नया जनम लिया तो आपने उसी दिन का अपना जनम दिन मना लिया जब उससे पहले का मुझे कुछ भोशी नहीं रहा और सब कुछ भूल भाल जया तो उस उमर में क्यों गिना जाए इसलिए हुआना में पंदरा बरस का वाकई आप बड़े दिल्चस मालुम होते हैं लेकिन वो नौकरी क्या है अरे हाँ नौकरी तो भूली गया नौकरी के लिए आप डांस में तो पास हो गए या अब रहा रूमेंस रूमांस जी हाँ इश्क औ महबत सच मुझ आप और आपके बाते बड़ी दिल्चस हैं उम्मीद है कि नौकरी भी इतनी दिल्चस होगी बेशक बेशक आईए चलिए कहाँ चीफ एक्जामिनर के पास आप जरा यहां ठेरिए मैं अभी उन्हें उन्हें बुला के लिए आता हूं उस्तम बेटा है क्यों धी मैंने कहा नहीं था उस्तम आज बहू को लेकर जुरूर आएगा कहा है बहू जी वो बाहर बरामदे में बहू अरे तुम कैसे लग क्यों बहू को बहू को छोड़ा है अच्छा ही तो क्या शगूं के बहू अंदर कैसे रहेंगी बहू को रहेंगा माजी आप कहा चली बहू करा में 15 कद़ा अच्छा है यह नहीं कुमारी बात में- मैं मेंधिन कहा रहा कि भो पहुअ कि तुम्हारी बहू की बहुत पसंद है यह बहुत पसंद है क्यष् filed – क्यों आप कहा बाह नहीं है आप शबन तयार किजिए, मैं उन्हें तयार करकर अंदर ले आता हूँ मैंने कहा जी मैंने सुन लिया जी सुनिये, सुनिये यहावाज कैसी थी जी वो आपकी बहु ने यहाँ आनी की खुशी में एक पठा का छोड़ा था लेकिन बेटा, बहु चली क्यों गई? क्या बताओ माजी, जब से उनकी गोद खाली हुई है, मिजाज कुछ चिर्चड़ा हो गया गोद खाली हुई है? काँ? जी वो पिछले साल लड़का के लड़की? शायद लड़का मैं मैं मेरा मतलब है मैं पूछ के बादा हूँ घबराग में तुम्हारा उत्तम बैख यह है विटा तुम बहु को वापिस ले आओ मैं उसे समझा दूगी तुम अभी बुड़े थोड़ा ही हुए बगवाल और बच्चा देगा बच्चा तो देदेगा लेकिन वो तो चले गई मेरा मतलब है मैं उसे समझा के लिए आता हूँ माजी जाने से पहले सुनते जाओ कि अगर आज तुम्हारी बीवी नहीं आई तो कल ये जगह किसी और को दे दी गाई निकल आप ऐसे मत कहिए चुप्राव देविका हर एक बात हद होती है आध रात को बारा बज़े तक अगर तुम बीवी को नहीं लाए तो इस घर के दर्वाजे बंद कर दिये दाएंगे हमेशा के लिए सिर्ट जी आप इत्मिनान रखिए दर्वाजे बंद होने की नौबत ही नहीं आने दूँगा आप इत्मिनान रखिए रेक्षावाले बात्षाओ तरह गरीबाते तरस खाओ रेक्षानों मोटर ना बनाओ रेक्षावाले मुझे आप रोटे बंदे शंग जाएगा मैं रेक्षा रोग दू दरसल बात ही हुई कि वो ड्रामे की रियल सिल्फी बस कुछ ऐसा ही समझे दरसल बात ही हुई कि उन विचारों को बुड़ाबे में चाहीदा सहरा और मुझे गुजारा इसलिए उन्होंने एक नौजवान मिया बीवी को साथ रखने का इष्टार दिया इधर मैं सिर्फ मियाई मियाँ इसलिए मैंने भी एक इष्टार दिया वीवी के लिए चारसो बिस नहीं चारसो पचास वैसे नौकली नौसो रुपए की और आपके हिसे में आते हैं है अपर आपके लिए अपके लिए बहुत कर सकता हूं मैं आपको बड़ी नौकी दिला सकता हूं मुदी नौकी नहीं मनता हूं लगन हम आपको मनता हूं ओ शुदए इस्क्रूब भी कि बलाट अपको नोक्री साने चार से रुपै भगार था था फोगर भागर था की बोलो आतों की नहीं है कि लाफा मारू अजा पिला याव जाओ मैं तो आप ही को ढूंड रहा था मुझे? किस लिए? नौकरी के लिए और किस चीज़ के लिए नौकरी? अच्छा क्या नौकरी है? नौकरी को मारो गोली ये पुछब पगार क्या है? ये नो, साड़े चार सौरप है महीना साड़े चार सौरप? हाँ indirect तो और न बताएं मुझे क्या करना है? करना क्या है? आपको सरफ बीवी बनना है बीवी? किस की? मेरे बीवी और किस की? अब बात ये एक जगयों मिया बीवी के लिए नौकरी खाली है मिया तो असली है आपको नकली बीवी बनना होगा हम तो आप ये बताईए कि लिया के सेवा अभी से करो या बात में तो में काम में देर कैसी महुरत कीजिये नमस्ति देखी सेजी नमस्ति आपने आज मुझे पांच कुछे बिलाया था वाफ तीजी मुझे आगे में देखी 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 मानी बोलता है कि आप मेरे लेक पहुँचके पर नारान्थ है लेदी कर्से अर्षान नहीं होता मैं वक्त पर दखतर आया करूंगी सेजी आप बोलती क्यों नहीं है आपने मुझे पहँचाना नहीं है तर आपने मेरा इंटर्वी लेया था और आलपॉंट्में टेटर के लिए बिलाया था सेजी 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 फोल हलो हलो हाँ है सेजी आपका प्रूम सेजी आपका हुआ है कर दो सेजी आपका यि आपका सेजी सेजी आपका आहां ऐसी भी जल्बाजी क्या खून करने के बाद हाथ तो थो जिए होते हैं आहां आप तो यू भागी जा रही है जैसे कुछ हुआ ही नहीं मैंने किसी का खून नहीं किया तो फिर मेरे चचा का खून किसने किया रही उनका फून तो मेरे आले के पहले ही किसी ने कर दिया है गूड वेरी गूड हर वुजरम जुर्म करने के बाद यही कहता है लेकिन आपके इन सुर्फ हाथों को देख कर पुलीस क्या कहें पुलीस? बड़ी तेज हुटती है पुलीस और उसकी नदर वो लाइए मापका हाथ साथ तो मैं बेका सुर्फ हुटती है मैंने फून नहीं किया ठीक है लेकिन पुलीस को कोई समझाएगा अंदर टेलीफोन पर आपके उंगले के निशान इस रुमाल पर आपके खून आलूदा पंजे की निशान और आपके गुनाद सबसे बला सुबूख रहे ये तस्यूद हमें इस लड़की का पता नहीं नहीं पता है हमें इस वे कंगे ले चाँता सुबूख मेंडले के लेकिन पर नहीं पर आपके घल आलूदान लुप दिदी लुप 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 युप लुप लुपW पुर्ट शर्मी चाहिए पर लोग देख रहा है वो गुड़ लाक शर्म का बच्चा खुछ शर्मीला बड़ता है खुछ चाहिए गाली दो हमारा बहुत अदर तो रहा है वाफ यह बात कीजेगा बापू, आप देखी रहें मेरा हाल, इतने हाथ पाउ मानने के बाद भी अगर नोकरी हाथ ना आया, तो क्या करूँ है, आप किसम बापू, मजबूरी नहार रोक ली है, अगर किराया ना देना होताता, तो इस खान के बच्चे को ऐफ़ जखा दिख दोचे जानम को बिच्चा पहले को नी बोला हम तो खुदा की कसमा वारस्तान की सुर्फ को तर्फ गया ओ खान तो भालो अपना मकान अब यह मकान हमारे शुरात को अपतर सेगा खुश रहो एहले वतन, हम तो सफर करते हैं कमारी ओर दो खुटेश धाट और फो खुटेशब पुटेश रहाएपक से वालो अपतर। कर दो कर दो कर दो कौन हो तुम जी आप मैं मैं शांतिलाल आप नहीं पैचानते मुशे ठेरो तुम्हारी सूरत बहुत ही जानी पैचानी है क्या तुम्हारी कोई बहन है हाँ एक है उसका नाम है मीता जी तुम्हें देखकर ऐसा लगए मीता है मीता ने लड़के कबड़े पहन लिये आप ही को क्या हमारे मा भी कभी कभी धोखा खा जाती है मीता मेरी जुडवा पहन है जुडवा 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 बाब बड़े मिया हमारे मकान से निकाले जाने पर आपने ये अंताजा लगा लिया कि हमारे जेबी खाली है जुड़ें बातों को इस आर वरी ओडिनरी थीज़ अफ लाइब लाइब इसी खुशी में एक ओडिनरी सी सिगर्ट लाइए लेगल विर्णा वो भी देता हूँ आप हद कर रहे है पोस्ट मैं पोस्ट मैं क्या हाला है बहुत दिर के बाद है हमारे नामका मुल्डर है यह मनी अद्रस तो नहीं अलवस आपके नामका नोटीस है तुहों नोटिस जिस दिरूदेगा नोटिस भीजा है सुनो इसा करो इसे हमारे नाम से नोटिस भीजो और कहो कि उत्तन बाबु इस मकाम को छोड़कर एक शाही महल में चले गए हैं और सुनो जब तक कि हमारा नया ड्रेस में मिले हमारे नाम के कोई भी मनी ओर्डर आ है या टलिग्राफिक मनी ओर्डर हो या ड्राफ हो या और कुछ लोटरी आजाए या कुछ आजाए सब बड़े मिया के हवाले किया जाए ये हमारे इसकता के समान है अच्छा खुदा हाफिस अदियंके के सो जया है और राफ लिए टोने आज़ें आपको शर्म द्रेट के आती है आप उस्तम बाबू से मिलने आये है ना जी हम सब जानते हैं यहां सब लड़किया हमें से मिलने आती है आये आये जी, तो क्या आप ही उत्तम बाबू हूँ? मैं उत्तम बाबू नहीं हूँ, मैं नरॉत्तम बाबू हूँ, लेकिन उत्तम बाबू मुझे प्यार से शर्विला कहते हैं, आपको कौन सा नाव पसंद है? जी, मुझे कोई भी चलेगा, चलेगा ना? लेकिन ये बताईए कि उत्तम बाबू का हरूँ देंगा, सामें रहता हैं, ये सामें, लेकिन आप वह ज़रा बाहर गये, आज आईए, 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 सुलान साथ, मेरे पास हजार रुपय का लोट है, छुट्टा तो आपके पास होगा नहीं, आप ठरिय आईए, या मिस्स, क्या मतलब, आप सुमझी नहीं, मेरा मतलब है, आप कुमारी हैं, या, आपको क्या लगता है, मेरी एसिस्टेंट डिरेक्टरी कहती है, कि आप कुमारी हैं, हाहा, बरी गुड, बरी गुड, बरी गुड, अजीब इस्तिफाक है, बिली बिली इए, मैं आपको उत्तव बागुल से अभी मिलाता है। किस आप। देडी, खुशिया मनाईए, गी के दिया जलाईए, शगुन तयार कीजिए, मैं आपके बहुरानी को लाया हूँ। तुम फिर कैसे आगए? टैसिस आया हूँ। बहुरानी? मैंने तुम से कहा था, कि अगर उत्ता माज नहीं आएगा तो कल तुम्हें बुला लेंगे। डैडी, उत्ता माज नहीं आएगा। मुझे लेट मून से पता चला है कि उसे बीबी नहीं मिल सकी। तुम्हें मिल ले। जी है, जी है, इसलिए मैं दुबार आया। मैंने सोचा कि आप बजर्गों को राद दर क्यू तरपाया जाया। इसलिए मैं बहु को अभी लिया। आप शगुन के तियारी कीजिए, मैं जा भी ने क्या पहोगा। रूपाइऑ、 रूपाजी! रूपाजी! मैंने कहा, रूपाजी! मैंने सब को सुन दिया है, जी तो फिर क्या इरादा है, जी? अप री बताऊं जी cet नेक कां में देर कैसी, जी? अच्छा जी लादाश गया जी जारी हो मुरतम बेटा, यह आवाज कासी थी? जी माता जी, आपकी बहु ने यहाँ आने की खुशी में एक मामुली सा पठाखा छोड़ा था पठाखा? लेकिन वो तो चली गए क्या बताओ माता जी, रूपा पहले बहुत हस्मुक थी लेकिन जब से इनके गोद खाली हुई है, इनके मिजाज में कुछ चर्चरा पना आगया है लेकिन बेटा, सुबह तो तुम्हेरे सा दूसरी बहुत थी दूसरी? माता जी, I forgot to tell you, मेरी दो शादिया हुई थी एक बच्पन में, एक जवानी में, सुबह जो आई थी, वो बच्पन वाली थी और अभी जो गई, ये मेरी जवानी की है, she is my latest wife नौकरी की खातर कल कहीं तीसरी मिरापे वाली शादियों कर लेना नई माता जी, ऐसे घलती में दुबारा नहीं करूँगा, जैहन आज रात के लिए इन आप के पास रह सकता हूँ, मेरे पास जब से आपको देखा है, नजाने आप में कुछ अपनापन महसूस होता है हाँ, हाँ, आज सुबत मारी बहन भी ये कह रहे थी सची तो कह रहे थी, तो फिर भी वो चादा मार कर क्यों चरी गए? जब आपके कोई बत्तमीजी की होगी, फिर भी मैं उसकी तरफ से आपके माफी मांगती हूँ, I mean मांगता हूँ बिल्कुल मीता जैसा चेहरा, वही खुलाबी होट, वही नर्गिसी आखें पर ये तुमने आखों में काजल क्यों लगा रखा है, जी ये मेरी मा की आदती मुझ में और ये सुरेली आवाज, ये भी मा की तरह और ये नाजुक हाथ दरसल बात ये है कि ये मेरी बेहन की तरह है तुमने अपने बाप की तरह भी कुछ है के नहीं? हाँ, क्यों नहीं? मैं उनकी तरह जोतिश जानता हूँ लाई अपना हाथ अरे शांतिलाल, अगर तुम जोतिश जानते तो अपने बेहन का पता नहीं लगा लेते सुनिये, जोतीशी को अपनी किसमत का पता नहीं होता अरे शांतिलाल, सोजा, राप बहुत हो गई है आप सोजाए, मैं आपके पाउन दबा देता हूँ काश तुम्हारी बहन ये कहती तो क्या होता? तुम्हें उसका हाथ चुम देता और उसे समझा भुजा कर अपनी बीवी बनने पर राजी करता और उसे नौकरी बद दे जाता बगेल शादी के मिताब की बीवी कैसे बनती? अरे सच मुझ की बीवी नहीं, सिर्फ दिखावे थे लिए, एक्टिम्ग क्योंकि ये नौकरी सिर्फ मी और बीवी को ही मिल सकती थी नौसो रुपे पगार, खाना पीना रहना फोकट में रहना फोकट? हम लोग क्या, यानि के मेरा मतलत है उन मिया बीवी को क्या वहाँ उनी के साथ रहना पड़ेगा? उनके साथ रहना ये तो नौकरी है खाना, पिना, रहना और एक्टिम्ग ये तो हो गया लेकिन रात को सोने का इंतिजाम क्योंकर? अवल तो इतनी बड़ी नौकरी के खुशन में मीन ही नहीं आएगी और अगर आएगी तो मीता अपनी जगह और ना अपनी जगह अब दिन को मिया बीवी और रात को आजना देगा हाँ, वो मिया बीवी ता रिष्का फर्जी होगा ना? बिलकुल फर्जी वसे उठने बैटने मिलने जुलने में अगर कोई और बात बन जाए तो किसमत की मर्जी है और क्या बात बन सकती है? इश्क और महबबत तुम नहीं समझोगे हाँ, मैं समझता हूँ, आप कहते जाए अरे जुमा जुमा आट जिन की पैदाइश है, मुच्छा फूटी नहीं और अभी से इश्क और महबबत में दिल चस्पी अरे शांचलाल, मेरा तो जी चाता है कि तुम्हारे कपड़े खुड़े और तुम्हें एक साड़ी पहना कर उस नौक्री के लिए लिए जाओ, तुम भाइदें में कोई पर्द नहीं है, क्या ख्याल है तुमारा ख्याल तो बुरा नहीं बुरा नहीं, वाहरे उस्ताज, चला स्वज़ा अब तो ना मीता मिलेगी ना नौक्री, उस घर का दर्वाजा बंद होने में अब सिर्व 20 मिनट बापकी है 20 मिनट तो बहुत होते हैं, अगर किसमत खुली है तो यह खुल जाती है अरे वाह शांतिलाद, कहाँ चले? कपड़ी बदल ले यह जोड़ुआ भाई बहन भी एक अजीर चीज होती है एक क्यादत दूसरे में आ जाती है अरुआ क्यादत अरुआ वे शादिलाद! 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 अल्यो शादिलाद! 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 झाल झाल याल झाल रंग रंगीला मौसं लेके चला एक दुलहन शोखसीना मुस्कुरादी आज खुदा की कसम रंग रंगीला मौसं लेके चला एक दुलहन शोखसीना मुस्कुरादी आज खुदा की कसम रंग रंगीला मौसं लेके चला एक दुलहन गोरी चली है पीके नगर दिल पल ये चाहत का असर माल भरेंगे चार सितारे होंगे सब के मस्त नजारे कौन है इसका बलंग रंगीला मौसं लेके चला एक दुलहन शोखसीना मुस्कुरादी शोखसीना मुस्कुरादी आज खुदा की कसम रंग रंगीला मौसं लेके चला एक दुलहन मोती लुटाए उदी घटा नग में सुनाए ठंदी हवा मोती लुटाए उदी घटा नग में सुनाए ठंदी हवा मेरे संग मेरी मंजिल मैं हूँ तूपा वो साहिल गाए मेरे कदम रंग रंगीला मौसं लेके चला एक दुलहन शो खसीना मुस्कुरादी शो खसीना मुस्कुरादी आज खुदा की कसम रंग रंगीला मौसं यांगा यांग यांग सुखिरोवीती सुभाद बने रहे और देखो रूठा मत करो तुमसे बहू ऐसा पधी किसमत से मिलता है क्या नाम है तुम है? जी, मीता मीता कितना प्यारा नाम है कब शादी भी तुम दोनों की? आज ही समझे माजी मेरा मतलब है मुद्द के बाद मीता यहां कल पहली बार मुस्कुराए लिए भग्वान ने चाहता अब सादा मुस्कराएगा मैं अग्सुबाप मंदर जाओगी महां से चणनम्रत लाके अपने बभा को पिलाओगी जिसे हम साब कि मन की मुराद पुरी होगी चलो तुमें तुम्हारा कमरा गखाद अग्शंब पताप, अजी, तुम्हारी स्टार मटोल से तुम्हें समध रठा क्या तुम्हारी शादी नहीं हो जी? आप ठेकी समझते हैं, सेट जी. बेगोगे, सेट जी अब अच्छा नहीं लगता, बज तुम मिने मातर जी कहते हो तो मुझे पिता जी को नहीं कहते है? है? कब से मीता इंतजार कर रही है? बेगी जरा सोचो तो, हम भी कब से इंका इंतजार कर रहे हैं? चिलो भी जाए मुझे मुझे झाल झाल प्नलम कर घटाक जो आजकाइज। कर दो कर दो फजैं कर दो खाल भागर सबस्जाने डिपा ज्राइफार करते हैं कर दो कि प्लाफब रूप को, प्लाफटा भूफ लूछ्सचesus! mercy बंवालो कि पिमनी के गालो, करेंग कि एल कुई से थे आ घुट कि आमसे कि एल हुईदान कि आमसे इन धो किए इन बाव । अघू зачा प्कॉट यहां कैसे आ गया आप मैं पूछ चुआ आप ने मेरे कमरे में आने की जूरत कैसे की माप कीजिए का यही सवाल जरा नरन लहजे में मैं आप से पूछने वाला था आप ने इस कमरे को अपना कमरा कैसे समझ दिया मुझे खुद कमरे में लाइक इसमें अंजिरा मैंने दर्वादा खुला बस्ती जलाई और मेरे सिवा की जिवा नहीं पाया क्यों पिता जी और उसके बाद खेर जब आप आही गई हैं तो सर आंकों पर महमान के लिए कमरा जान भी वह और आम कीजिए पर आप मेरा कमरा खाली कर ने कि तकलिख कीजी तर्ली आज रात के लिए आप इस कमरे को अपना समझे न मेरा हम दोनो का समझे अप के बाद आजळी अपनी जिन निकी वजगी अजीब मुसीवत है 24 खंटी की नौकरी, हसना, सोना, रोना, जागना, उच्छा बैटना, सब आक्टी ही एक्टिंग, मुझे नहीं एंसी कंडी नौकरी, मैं चली जरा सुनिये मैंने कहा जी, कि मेरे पिता जी के यह रहने पर आपको कोई अप्राश है अश्वाख है लूम दिष्ड़ा है लूम दिए लूम यहाँ रेमोच्ति और यहाँ नमस्ति माजी भगवान गोदी हरीकर्माजी तर्वादा खुलने में इतनी थे कब से खट खट आ रही हो बात ये है मुमाजी कि वो इनके खुराट में कुछ मुझे सुनाई नहीं दिया अभी कुछ अंजल तो नहीं किया बहू जी महीं तो तो लो पहले ये भगवान का चर्णामत मुझे को लगा लो मुझे से तारों की छाओ में लाई है अपनी बहू के लिए भोले नाथ में चाहा तो इस साल मुन्ना खेलेगा इस आंगन में मुन्ना? ये ये चर्णामत तो चमतकार है बेटी अब तुम पहले बच्चे का काम छोड़ो और दूसरे बच्चे की आसका है बच्चा माजी मुझे उत्तम में सब कुछ बता दिया है उत्तम कहता था कि तुम दोनों ने एक दूसरे को पसंद करके शादी की लिए और ये भी कहता था कि मीता तो ने बहुत हसमुख की थी मेरे बच्चे के सब में इसका मिजाज जरो चिर्चरा सब दिया और क्या से कहा था माजी? घबराव नहीं, उसमे कोई बुराई तो नहीं की तुमारी वो तो ये कहता था कि माजी मैंने पिछले जन्य में कुछ भले करम किये थे जो मुझे मीता जैसी पत्नी मिले माल के? आव कम ला लो बहुँ, नहाने में तो देर लगेगी जल्दी से चार छिंचेनों के माल के ये कपड़े पहने माजी पहन लो बहुँ जेवर दुलन को सजा देते हैं मगर हमारी दुलन ने तो जेवरों को सजा दिया उत्पन देते हैं देख तो हमारी दुलन कितनी सुन्दर लग रही है मांकें मांका सेंडूर ये तो उत्तमू भरेगा जुग जुग जीए जोड़ी अब चलो मेरे साइट अपने सुसर का भी इशीर बात ले लो वह अपने दो को इस रूप में तेका कितनी खुश होगे जी आप चलिए माजी मैं भी इंके आर्टी उतारहाती हूँ बीटा आप चलिए आर्टी के फूल भेटो जी पूल तो मेरे पास बहुत है फूल बहुत है माजी अच्छे जल्दी आना बहुत है क्या कहने माशा अल्ला नजर तीर आप की क्या कहने माशा अल्ला नजर तीर आप की जी चाहता है जी चाहता है की चिलू तस्वीर आप की क्या कहने माशा अल्ला नजर तीर आप की जी चाहता है की चिलू तस्वीर आप की विजाहता है कि चिलुक खसले रापती क्या कहने माशाओ अल्लाः चेहरा सुहाना प्यार की रोशन की चाब है विजली विजस को पा न सकी वो शवाब है आता है रोज पूज में सूरत कदम को छूमने बेने को हम भी आगए दिल खा जवा गुलाब वै वल्ला क्या है तासीर आपकी वै वल्ला क्या हसीर आपकी ये चाहता है कि चलू पस्रीर आपकी क्या कहने माशा अल्ला प्यारा प्यारा है गोंगर तुमारा बाहर है जिल का ये तारा ऐसी अदा पर मिसार है तांजी से गोर हात में महंजीर ची सुहाद की इसके लिए वो नाजनी इतनी सजी हुई है दुलहन बनी है आज तो तकदीर आपकी जी चाहता है जी चाहता है की चलू छस्रीर आपकी जी चाहता है की चलू छस्रीर आपकी जी चाहता है माशा अल्लाई माजी क्यों बहु आरती उतारने में इतनी देख ये क्या आजी आप मोडरे पर खबर दने के लिए किस लिए जा रहे हैं पडले अही नौकर किस लिए हैं बहु चल मेरे साथी अथम तुम तुम श्री चलो चैय के साथ हल भी बना है आप चलिए जा हल्वा कहने वाला हुलिय बना चलाता हूuen आफ शाए? आख गड़ा आजावाज करता हो पीटा-जी बाल बाल बच गए देखिये में किसको लाइऑ हूँ किसको लाई हो देखिये नम अरे, बहू जीती रहो, सुफी रहो आउ, आउ, ना बेटो, ना बेटो तुम्हें देखका तो ऐसा मालम होता है जैसे हमें हमारी खोई हुई मीता मिल गई और जैसे चौदा बर्ष के बाद सीता बंद से वापस आई हो अपने राम के साथ अब आप मुन्ने के साथ खुद खेलूगा माजी, अब मैं जाओ तुम बैठी रो, बैचा बैचा अभी, हमारे दिल नहीं बड़ा तुम्हें देखका नहीं, बास यह है कि मुझे इतनी जेवस पहने के आदफ नहीं है देवा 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 हो जाएगी लेते यह लो तुझोरी की चाबी, अभी जी नहीं जाता, तो रख दो, जल्दी चाहे पहन लेना आपके पास लखी है ना माजी? नहीं, तुझोरी की चाबी ना अभी चुएगी न मैंगी, अभी यह सब तुम्हारे काम है माजी, जी तस्वीर क्या बताओं बीटी, अगर आज जी होते, तो तुम्हारे और उत्तम के बराबर होते ऐसे बिचले के फिर न मिले तुम भी जैसी बाते करती हो, अरे भगवान ने उत्तम और मीता के रूप में इन दोनों को भेज़तो दिया आप, अब जेको, इचा बराबर रखो अच्छे, यह तो अच्छे घरायनी की बगवों के धर्म है आप, बहुत बढ़िया चाबनी है लेकिश पिता जी मैं तो शक्र डालना ही भूल गई थी कुल बात निये, तुम भीकी चातों को भी बना ही नहीं सकती और देखो, आठ का खाना भी मैं तुम्हारे आठ का खाऊंगा आठ बेकिश आपके पथे स्रसीमा जी, लाइए, मैं इंके हाथ दुला देची हूँ कितनी शर्द है पती के लिए अच्छे घर की बहु बेटियों की यही तो गुन होते है अच्छी तरह हाथ दुलीजी, कर नौके सी भी हाथ दुने पड़ेंगी क्यों? मैं इस नौके शोटी जा रही हूँ अरे उक्टम, हाथ दो रहे हैं नहां रहे हो चलो, खाना ठंडा हो रहा है अभी आए पिताजी, उदर खाना ठंडा होने की पड़ी है इसर मैं ठंडा हो रहा हूँ चलिए, चलो ना भई, आओ आओ बेटाब, बेटाब पेट भरकर खाना खाली जी शायद फिर इस खर में खाना नसीर नहों मैं जरूर जा रही हूँ इन दोनों की वज़े से आज 14 वरस के बाद इसर में रोना कुई अब तो रोज ही राउनक रहेगी, भगवान ने हमें पली पलाई जोड़ी दे दी देखा आपने, हमें पाकर इन लोगों को कितनी खुशी मीनी है अगर आप चली जाएंगी, तो मेरे साथ साथ इनका भी दिल तूट जाएगा इनने छोड़ कर जाने से मेरा भी दिल रूप जाएगा, तो मगर इस पत्ति पत्नी की एक्टिमिस से नहीं होगी अचा फर्स कीजिए, मैं आपका असली पती होता तो तब तो अलग बात थी, छूटा दिखाव तो नहीं करना पड़ता तो इस छूटे दिखावी को सच के नहीं बना ली थी है आप क्या हुगा बेचा कुछ नहीं माजी, आपकी बाहु ने पठागा छोड़ दिया तो नहीं तो बाहु को छेडने से बास नहीं आते छेडना तो कोई इन से सीखे माजी आज सुबह से कह रही है, मैं मैं के चली जाओंगी यह समझती है इनके चले जाने से आप लोग मुझे भी खर से बाहर निकाल देंगे बिल्कुल ठीक समझती हैं बाहु बाहु के बगार तुम किस काम के जी आप तो खामखा दोनों में जगडा करवा रहे हैं बेटा, आज के बाद तुम दोनों में कभी जगडा नहीं होगा बाबाजी सब ठीक कर देंगे बाबाजी? यह बाबाजी कौन है माजी? जिन से सुबह ने चर्नम्रक लेकर आई थी आज शाम को यहां आएंगे बाबाजी कितने बच आएंगे, माजी? बाज़ बिटा है जल्दी भी तो आ सकते हैं खौबट काफ़िए माँ भारवसी है, आप अब्रायान नहीं ले सकता मिष्चे, मिष्चे, यही आपकी बहु मिष्चा है आप तो जाने जाना महाराज यही मेरी बहुआ परनाम करो बेटा, परनाम करो सुहागमर रहे, सुहागमर रहे शर्मा महिंग बभू, बाबाजी तो प्रभु सामान है, इनसे कर शर्म? हाँ देवी, शास्त्रों में लिखा है के पती, गुरु और भगवान से नहीं शर्माना चाहिए हमें भी इन तीनों में से एक समझो बाबाजी, आप पहले भोजन कीजेगा लिए आप भोजन का प्रबंद कीजे, तब तक हम भजन करते हैं आँ देवी, हम बैठ जाते हैं शर्माव नहीं, हमारे पास आकर बैठो यदि तुम्हें कश्ट होड़ा हो, तो हमीं तुम्हारे पास आकर बैठते हैं हमें ये दूरी अच्छी नहीं लगती लेकिन महाराज, हमें ये अच्छा नहीं लगता इसमें क्या बुराई है देवी, हम तुम्हारे पती उत्तम की तरह जवा तो नहीं है महाराज, लेकिन आपके आवास तो हाँ हाँ, कभी-कभी किसी से मिल जाती है नौकरी के लिए तुम्हें एक बहुत बड़ा नाटक रचना पड़ता है पती-पत्नी का नाटक सच हो तो आगे बढ़ो नहीं तो पीसे जाओ हाँ, सच है महाराज, लेकिन ज़रा आइस्ता निस्चिंद रहो देवी, निस्चिंद रहो अगर तुम्हारा भेद खुल गया तो मुझे भी कष्ट होगा भलाई तो इसी में है कि तुम कभी उत्तम को न छोड़ो अगर तुमने कभी इस घर से बाहर कदम रखा तो राहू और केतू शेनी के घर में आ जाएंगे और इससे तुम्हें और तुम्हारे उत्तम को खोल संताफ होगा लेकिन महाराज, मैं इस तरह एक पराय आदमे के साथ कब तक रह सकती हूँ जीवन भर रहो इसी में तुम्हारे जीवन की सवलता है क्या बात है देवी? किस विचार में ढूबी हुई हो? अभी बताओं या बाद में? नेक काम में देर कैसी वराविस्टर में एक पल में रहोंगी एक क्यों कि मैं आककर नहीं हूँ साथो साथो हूँ कुछ सुनना नहीं, बहुरू प्या नहीं मैं तो प्या भूनने क्या क्या कर रहा था कहा नहीं, मुझे कुछ सुनना नहीं है सुनने बताओं उस दिल नहीं, जिन्दा दिल बहुरू प्या हैक्सर कही के इससे पहले और किसनी लड़कियों से याक्ती के आपने? अभी पताता हूँ निलम, पिलम, शिलम, अंतो, बंतो, शंतो सुबह लक्ष्मी, ग्रिह लक्ष्मी रोजी, मोजी मीता, आपका नमर तो बारवा है बारवा, और इन सबसे क्या क्या कहते रहे आप? जी, लड़कियों से कहने के लिए सिफेकी बात है मैं तुमसे प्यार करता हूँ लेकिन हर लड़की से कहने का ताइल जरा अलग-अलग होता है मिसाल के दौर पर यूपी के नीलम से कहता था नीलू, तुम्हारी नीली आखी, दो खूबसूरा जीले हैं जी, चाहता है इनमें डाइफ करके हमेशा के लिए डूप जाओं और पंजाब के बंतों से कहता था सोड़िये, चुप कर रहा गड़ी तविच बैजा रोएंगी तो चपर खाएंगी छोड़ दो मुझे और बंबे के शालनी से कहता था शालू, चटक चांधनी जरा इकड़े ये, जरा इकड़े ये गुलाबिची कली जरा इकड़े ये, जरा इकड़े ये और मदराश की सुबलक्ष्मी से कहता था सुबू, चकरपने, अड़ी रुकुमनी ये जन्ने नाडवंदने, नकी केडवंदने और बंगाल की इला से आप क्या क्या कहते रहे? इला के बोल तुम इला इला ना, किसो ना? ओहो, बोलो ना तुमार मिश्टी चहरा देखे आमार मोने एक्टार वसगुला भेज़ा थे और गुवा के रोजे से क्या कहते थे? रोजी? अरे बापरे, वो मुझे कहा बोलने देती थी? वो तो खुज बोलती रहती थी आव तुझी रानी तुमाजा राजा और मिटा के लिए सिर्फ यही रहा जी चाहता है खीश्रू दस्विरापकी क्या कहने माशालला लेकिन सुनिये तो सही आप यहां से फॉरण चले जाएए यह मैं कह रहे हूँ, समझे? तुम सुनिये आप इस हत पर से फॉरण चले जाएए अच्छा, अगर आप चाहती है तो मैं चला जाता हूँ सुनिये दर्वादा तो बंद है आप कैसे जाओ? आप नहीं जाते तो मैं चली जाती हूँ यह क्या कर रहे हैं आप? यहां से तो मुझे जाना चाहिए तो फिर जाएए ना जाओ? हाँ हाँ जाए अच्छा, जाता हूँ क्या सच मुझ जाओ? आप जाते क्यों नहीं चले जाएए गया जाओ उस्तन मीता जो कुछ मैं कह रहा था वो एक्टिंग नहीं थी मुझे सच मुझ तुमसे महबद है मीता जी चाहता है खीचनू तस्वीर आपकी मीता मीता वो दूओ जाओ जाओ बस्तन मीता मीता जाओ जाओ झाल झाल जाने बहार जाने बहार मिछे तुम मिले जिन्देगी में गई है जाने गुलिस्ता ए मेरी जाने जाना तिरे प्यार से रोशन मिल गई है तिरे प्यार से रोशन मिल गई है ए जाने तनना पे जाने बहार तिरे जाने बहार क्यों छपाई सजा से हो तेरी नहीं हो पराई नहीं हो पराई तेरी आर्जू ने ये हिम्मत बढ़ाई जबी बात दिल की जबां पे जो आई ए जाने तनना पे जाने बहार मेरे बोले पातिल तुझे क्या बहार क्या ख़बर है तुझे क्या ख़बर है मेरी मन जिनों का तुही हमसफर है तुही हमसफर है नभी आप दोलो दियों में सुहाले तेरी जो कहाले हो मेरे कहाले तेरी जो कहाले हो मेरे कहाले ऐ जाने गुलिस्ता, ऐ भेरी जाने जाना, ऐ भेरी जाने जाना लोहाजा सदके ये जी चाहता है करो तुझका सच दे ये जी चाहता है तुझो दिल में रख लू ये जी चाहता है ये हस्ती में तादू ये जी चाहता है ऐ जाने तुम है ऐ जी चाहता है तुझे तुम में दिल में जाने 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 है तिरे प्यारे से रोशनी मिल गई है ऐ जाने गुलिस्ता ऐ मेरी जाने जाना ऐ मेरी जाने जाना कर दो पोना अ के जाने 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 वर्आय जानरे बहु बेटा बनकर आप 20 लाख रुपए की मालिक बन गई शुक्रिया क्या चाहते हैं आप 20 लाख रुपए में से सिर्फ 5 लाख रुपए वो किसी है खून के जुर्म में आपकी सुराइदार गज़दन को फांसी के फंडे से बचाने के लिए लेकिन आप अच्छी तरह से जानते कि मैंने किसी का खून ने किया लेकिन ये कानून कैसे मानेगा क्यों नहीं मानेगा कानून के पास क्या सबूत है मेरे खिलाफ कानून के पास तो भी सबूत नहीं है सबूत मुझ खाक्तार के पास है देखें इस रुमाल पर आपके खून अलूदा पंजे के निशान है नू ये रुमाल आपके लिए फ्रांसी का फंदा बन सकता है और ये देखिए तक्रीज भरा बतलाईए क्या इस तत्मीर को देखकर कानून ये नहीं मानेगा कि आपने मेरे चचा का खून किया गुस्ताखी माफ क्या मैं पूछ सकता हूँ कि ऐसे सुबूत होते हुए भी आपने अभी तक अपने चचा के खूनी को कानून के हवाले क्यों ने कर दिया वो इस ये कि ये शक्त अच्छी तो इसी जानता है कि मैंने किसी का खून ने किया उत्तम तुम खामश क्यों होगे बुलो ना शायद आप नहीं लेकिन मैं इनकी उलजन को अच्छी तरह समझ सकता हूँ महबूब को फूनी जानते हुए भी दिल उसके दामन नहीं चुड़ा सकता नफरत नहीं कर सकता उसके बगएर जीना एक गुना मालूम होता है क्यों ठेक है न उत्तमा वो बड़ी दूर जाती है आपकी नज़र गूद वेरी गूद देखिए मेरे चचा को जिन्दा हो नहीं सकते लेकिन मैं ये कभी गवारा नहीं करूँगा जाके मेरी होजा से दो अर्मान भरे दिलों की दास्तान अधूरी रह जाए अपनी महबबत को हमेशा के लिए महफूज रखिये लीजिए शुक्रिया आँ सुनिया तो सुनिया मेरी मज़़ूरी मज़़ूरी पांच लाग रुकों हो उस्तम कहिए कहा और कब हाजिर हो जाओं तकलीफ करने की क्या ज़रूरत है अभी लेते जाए कहिए कैश या चेक यह लीजिए इसे बेवकूफी कहूं यह ललकपन लेकिन मुझे आप से इस तरह की हरकती कभी उम्भी ना थी जाद रखिए जूते पती पत्नी बनकर रहना भी कानूं की नजरों में चुरू बहू बहू क्या हुआ क्या हुआ पांची राज्टे कुछ चुद्ध खराब है बढ़ाई हो मालकर जी यूही खराब नहीं हो रहा बहू रानी का दिखा दिया चरन अमरत ने चमतकार, खो गया पाँ भारी बहू का मैंने कहा मुबारिक हो ! बहू की तबीयत खराब होने लगी बहू की तबीयत खराब होने लगी influencing को मुबारयक तो कहा शी ए mindset आरत की भाशय आरत भी सम्झे भगवान के घर से आ रहा है आपको दादा कहने के लिए यह जबादा आ जा रही हूं क्यो मीता माने तुम्हारी उट्टी को उस्मग लिया अब क्या होगा जब कुछ हुआ यह नहीं तो होगा क्या ओ आपको तो दिल लगी सूच रही है कम से कम यह गलत फैमें तो दूर कीजी उनकी मीता यह गलत फैमें दूर करने गये तो कहीं उनकी सारी खलत फैमिया दूर नहीं हो जाए उसन बेचा ओ महा मीता उत्टाओ अपिम दोड़नों में जória नहीं होगा जवगां मीताने वाला आ रहा है क्वू, कूपू, क्वू, कूपू, निता, तु तयार गही, बॉज जाना है, दो रॉज़, कूपू, तु में टाँ है, कि बढ़ और करता है, कि बढ़ो के इंहां अगर मघर नहीं करते हैं, जाओ, चलू, दरी हो रही है, आओ, Conna, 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 Conna. क्योंकि रुपा देदी की शादी अभी तक क्या आपकी शादी अगर की शादी नहीं हूई है तो हो जाएगी लेकिन माता इएक बात मेरी समझ में नहीं आती कि यह पहुँद भारी का शादी के साथ क्या संबन्ध है क्या बगार शादी के पहां भारी नहीं हो सकता? नहीं, कभी नहीं! I don't agree to it. माता जी, कर आप कही यहां से जाने के बाद, रुपा के पहां में छोट आगे. आज बिचारी का पहां भारी हो गया. मैं अभी अभी बिचारी को दॉटर घंटी के बाद सोड़ के आया हूँ. अरे पगले, हमारी बहु माँ बनने वाली है, और तुम चाचा. चाचा, माता जी, चाचा, वेरी गूट, वेरी गूट. अब लग रही हो मेरे आने वाले पोते की मा. अच्छा, तुम चलकर गाड़ी में बैठो, इस हालत में ज्यादा चलना भी न, ठीक नहीं. में बबल चुका कर आते हैं. सुन्द, अगर जाना नहीं माझी आने वाली है. स Linkedr, सुना नहीं, माझी आने वाली है. सुन्द, गारी रुको. सुन्द, गारी अपने इठाने बरको खुली रुक जाएगा मॉर Τें भी अजीव होती हैं , अपने आपको प्रधार समझती हैं आने वाले बच्चे की खुशी में। और होने वाली मा को देव की बाधार लेकर चली गए . जहने कपड़ के लिए और होने बाप को यहीं छोड़ गए। जैसे बाप को चीज ही नहीं ist अब हमें बाजार पे देखकर पता चलेगा कि हम भी कोई चीज चुंदर मौले जरह चली पून देखो हलो मीता, तुम कहा हो, कैसी हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ उत्तम, तुम मेरी कुछ फिकर मत करना अब चली के लाले में उचा अब बदल की ले आये हैं कहा? क्य की मंजल में? मुझे मालूम नहीं, ये जरगा और ये मकान मेरे लिए बिल्कुल नया है पता नहीं वो मुझे कहां ले आये है वहां अरो, कोट रहा है आपका खादिम यहां हाजिर है अगर आप मेता की जझनलगी चाहते हैं वह आज श्याम तुश्या शुप्रेगे तक वहां चला सुचछी मंजल में पहुचा कर रहा है अगर आद्नी वह आपका इंतजाया औरह की इक यहां और मेंच तरह कर आदेंगे अगर मुझे वहान नहीं पाएगी, तो खुट भा खुट चली आएगी माजी मिता सरी सलमत है माजी, शाम तक आजाएगी यह सब क्या है शेची, वीता कहा है? कुछ हमरी में नहीं आता साच और बहु दोनों को लेके बजार के था खुट वह सालत ना आया है, बहु नमाजू का है बबाद सबर से काम लो बती, सबर से काम लो सिर्ची मीता मेरी दुनिया है, अगर उससे कुछ हो गया तो मैं जिन्दा ना रह सकूँ रूपा मीता तुमारी बेहन चाहिए, अगर हम लोगों के लिए भी हमारी आवलाज से कम नहीं उसको ढूंड़ने में कुल कसर नहीं छोड़ना, तुम मैं क्यारो, मैं पुलिस को रुपर्ट कर चाहिए जिल्द की ज़िर चाहिए पिता जी पुलिस को ख़बना कीजिये, क्यों? इसमें मीता की जिंदगी और मौत का सवाल है मेरे कुल समझ में नहीं आता, आखिर बात क्या है? किसी ने मीता को अगवा कर दिया है माजी, इस तरह जान खुनी से मीता तो नहीं मिल सकती मेरे उसे अपने बेच्चेन मंता का सहारा बना लिया था उसे पाकर मैं अपनी ख़ईवे आलाद को भूल गई थी माजी, रूपा, तुम उसे भागन माँ का दुख क्या जानो, जिसके गोती हुचड़ गई हो माजी, आपका तो दो दिन का साथ था मैंने तो उसे चौरा साल अपने सीने से लगा कर रखा खुद यतीम हो गई, लेकिन उसे माँ की मंता और बहन का प्यार दिया क्या उसके बिछड़ जानी का मुझे कोई गम नहीं फिर भी, तुम मा नहीं से हेली हो तुम्हारा दुख से हेली का दुख है तुम उसे दो चार दिन में भूँ जाओगी और मेरे तो पुराने जखम हरे हो गए यह अपने कैसे कह दिया कि मैं उसे भूल जाओगी कभी कभी दिल का रिष्टा उनके रिष्टे से भी गहरा होता है मुझे तो आज भी वो एक ननी से दुलन याद है जिसे मेरी माँ ने आसाम की बाड़ से बचाया था आसाम की बाड़? रूपा? चौदा सार पहले? हाँ, आसे चौदा सार पहले जम प्राम्य पुत्रों में तुफान आया था मुझे पुरा-पुरा हुश था मैं और मेरी माँ काँ छोड़कर भाग रहे थे तो दर्या की तुफानी लहरों में एक नन्नी से दुलन को मेरी माने डूपते हुए देखा नन्नी से दुलन? उसे बचा लियतना हाँ और उस राभादों की पूर्ण माशी थी शायद जब धर्ती के चांड दूब रहे थे तो आस्मान का चांड अपने पूरे शवाब पर था मेरी माने अपनी जान की वाजी लगाकर मीता को बचाया और उसके बदन पर सुहाग का चोड़ा भी था गुलादी चोड़ा और गले में गुलू बंच और माते पर लगन का मुकट भी था ना धाना मुकट भी था लेकिन उस हागन के दामन की खुली वी काट कह रही थी कि उसके सब साथी पिछड़ गए थी अर बोल पिछाड़ी रहो के डी हुआ का फुलाइश मुकर, मीरे मुआश तो में को देखो बेखो यह सक्ष़ को शामने ची भी तो में आपाजी है तुल यह प्लोले रोबपा यही तो मेरे पिछली में पाह लो अरो गुता में ना महाँ सत्त मिरा मौद zuzy मौद मौद माजी वे ही माजा को मा सिरस मा अच चौर्डाबस हो गए त्मारे मूद से मां सुने मेरा बहु पेटा घर में और ना उनके सपने देख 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 माजी जानी तो आपको मीटा के बारे में कहा था मोहन के बारे में लिए मोहन पेटा तुम्हें अपना नाम क्यों बदल लिया थे मैंने अपना नाम नहीं बदला माजी, मैं उत्तम हूँ, मौह नहीं मौह नहीं, रूपा, हाँ माजी, उत्तम भाई अच्छी कहते हैं, कोई बात नहीं मेरे लिए उत्तम और मौह में कोई खरक नहीं रूपा, तुम्हें मिद्दा और उत्तम की शादी कब करवाई शादी, शाएद उमने ढाध नहीं तुम्हें तुझा हाद वागा बीटी मा झी, मैं क्या, ह्यें बोलो बीटे हम दोनुकर सादी नहीं हही मा झूँ शादी जाना गोइं? नहीं तुम्हार मेता पति-पतम नहीं नहीं नहीं? रुपा, तो नीता हमारी बहु है न? वेशत माजी, वो आपकी बहु है तो तो तुने हमारी मासूम बहु को बहगाद उसे घर प्राज्टे लगाए रखा बगाएर शादी की उसके पती बने रहे, वो एक बच्चे की माँ बन गई क्या निकल गया होगे? वेशत में बहुत बेटे को पतीज करने जशना तो डूप को न मरा मा चोर दो जिस घर से तुझे माबाँ को फ्यार मिला, उसकी घर के ना रुप में तुझे वाट उना आरे वाट तो सुझे, ये ना तक सिस नौगरी के में रजायत था इनका कोई पुशूर में रसूरत मेरा है जिसने इसनी इसकी शगल आपने मोह को देखने जा तुझे जैसे पापी को जितनी जलूब आप अगया हुताँ चाँ माजी, अगर आपको मेरी मौत ते इसनी शांती मिल सकती है तो अपने हाथों से मेरा गला क्यों नहीं घोड़ देती मेरा तुझे जैसे तुझे को छूगर आपने हाथ नहीं करते कर नचाती मेरा पापी एक दिन तेरा गला घोड़ देगा तुझे एक माँ का दिल दुखाया, तुझे मर कर भी शांती नहीं मिलेगी आपके कोई अउलाद नहीं है तुझे इस तरह मेरे बेटे को बद्वा दे रहे इस पे शर्म को आपना बेटा करेता हुआ को शर्म नहीं आती तुझे अचुदोगा नहीं, जैक शरी शर्म को बहुते प्यार करें और कीसित शिखें दे रहे आपने बेटे को यहां से माजी बेटा को आपना दो को आपना दो बेटा को आपना दो बेखरण जिन घर ते पेईनद्ध होका निकाले गया उसी घर के दर्वादे खकता है तेरे हाथा तुछ गया यही कुल खिलाने के विए शहर आया था या इसी जिन के लिए मैना तुरी करते मनद तुझे बढ़ाया था कि अपनी नालाई तुछी उसा मेरी पज़नी चल्वाओ नाल सभपी माजी वर знать दें उसे मेरी बात ता तुर्वाद whats so सलय रापत ता दिए ची तरनी रौत मतार तो मेरी बात तुम नाल आज़ो tips जब तक पिषाजी ना जा मैं यहाँ जाने हैं लुगा ताजी कौन पिता ने बाल पोज कर तो मैंने बढ़ा किया तो इन राज तो भी सिर्मन थी मुझे जवान करते करते मैं खुद पूरा भोगया और आज जब मेरी सेवा का वक्त आया तो दूसरे को मभा बना लिया तुम्हा लिये मेरी जान भी हांतर है बापु अग मैं तेरी एक लेशन ने, तुम्हे साब गाउचा जब मैं तुसे वादा करता हूँ बापु, अपना फर्स पूरा करते ही मैं तुम्हारे पास आजाँगा तुम्हारे साथ गाउच चलाचलूगा मुझे सिर्फ एक बार चोड़ो बापू, एक बार चोड़ो नए किसी की जान खतर में है बापू मुझे जाना ही है उत्ताम इत्वात लागत प्रेयर मीटा की जान की सुनगत अगर आज शाम को छेविए तक रुपए उस बनमाज के पास की पहुंचेए तो शायद मीटा की लाज कभी हम नहीं पहुंचेए तो आप उड़ेजी रुपए वक्त पर कर नहीं पहुंचेए मैं भी आपके साथ चलें मिश्यक जी अगर कहा जाएं जोगे जी जिन बनमाजों ने क्लिफूर किया था उसके अंटेर पतर सिर्फ उत्तर भी को मैंने अली हुपआ क्या हो गया कहा जा रही हो ना लो तु मीता को किसी ने अभुआ कर लिया है है? मीता को? हाँ अज पांच लाग रुपए उसके जान की अखीमत मांगी है पांच लाग रुपए? मैं उस बदमाश को पांच लाग जूते मारूंगा कौन है वो? यह सब जानते तो रोना ही किस बात का था सिर्क उत्तम भया ही इन बदमाशों का पता जानते हैं और उन्हीं भी माताजी ने किसी गलत पहनी में आके इस घर से निकाल दिया है कहीं वो अपने पुराने मकान में तो नहीं है कैसे बसकता है उत्तम को मिलने मैं खुर महाँ से आ रहा हूँ है पांच अगर उत्तम भया ना मिले तो मिता भी ना मिल सकेगी रूपा तुम फिगर मत रूँ मैं उन दोलों गी तलाश में जमीन आसमाने कर दूँगा कम अनना के रहा हूँ प्लीज ओ मेरे साथ ओ जक्तर साथ घबराओ नहीं बाबा तुम्हारा मिलता जल्दी हुश में आ जाएगा आपको हर तरह की जहमत से बचाने के लिए चिट्थी में खुद लिखकर लाया हूँ पढ़िए पुझे माजी मेरी जिंदगी और मौत का सवाल है चिट्थी लाने वाले आदमी के हाथ आप इसी वक्त पांच लाग रुपर भेशकर मुझे बचा लीजिए अगर आपने इंकार किया या पुलिस में जाना चाहा तो शायद आपको मिलाश भी ना मिल सके अपकी बहुँ अब अपने मुबारिक हाथों से इस जगे अपना नाम लिख दीजिए रुपया में खुद वसूल कर दोंगा और अगर ना लिखूं तो दुनिया महबबत के लिए ताज और तख ठुकरा देती है और आप सिर्फ पांच लाग रुका कुर्बान नहीं कर सकती और वो भी और किसी का क्या सोच रही है पैंदू लाइए जानती उसका अंजाम क्या होगा मौत से बढ़कर और क्या होगा मौत से बढ़कर और क्या होता है वो तुम अपनी आंखों से देख लेना क्या हम मेरी जिन्दगे तेरे प्यार में हम कहां कहां से गुजर गए हम कहां कहां से गुजर गए मेरे दिल से आई तेरी सगा हम जहां जहां से गुजर गए हम जहां जहां से गुजर गए मेरे जिन्दगे मेरे दिल में ढूंधा जगा जगा के पता तुम्हारा जगा जगा नहीं चला फिर हम भी तेरी तलाश में गुल आरजू तो नहीं खिला जहां आफ ताब ना जा सके जहां आफ ताब ना जा सके हम वहां वहां से गुजर गए मेरे जिन्दगे मेरे कहीं तुझे पाके मानेंगे एक दिन हमें मात का कोई डर नहीं हमें मात का कोई डर नहीं तेरे आस्ता से गजाए गए मेरी जिन्द दिन मेरे दिल से नितना है गेत जो तुसने तो फिर कोई बात है तु जलक दिखा तु नजर तो आ तु जलक दिखा तु नजर तो आ मेरी हर दिया तेरे साथ है तुझे देख ले इसी शाप में तुझे देख ले इसी शाप में गमे तो जहां से गुज़र गए मेरी जिन्द दिन तेरे प्यार में हम कहां कहां से गुज़र गए मेरी जिन्द दिन पेट्रोल डलना एक लिटर इस थेड़ात की छोकुरी ने तो मुझे परेशान कर रख़ा है इन चोक्रियों का दंदा ही परेशान करना है बास डेड़ा हाथ की हो या तीन हाथ जमन जिस वास तुमने ठीक छे बजे तक उत्तम का इंदार लिया था छे क्या बास मैं तो सबाद छे बजे तक वही था लेकिन वो पैसा लेकर नहीं आया बास आप तो कहते थे उत्तम मीता से बहुत प्रेम करता है अब फिर वो है तो नहीं तो अब तक पांच लाग रुपया आपकी मुटी में होता कल से कह रहा हूँ परफेसर बखारी हाँ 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 परफेसर बखारी बखारी तुम्हें तो बखारी का बखार चड़ गया मैं कहता हूँ इसमें बखारी क्या कर सकता है क्या कर सकता है? मैं अभी सुनाता हूँ ये दिखिए दो लीडर हो गया जाब जला पांप आला जल्दी करो लीजिये बास जो बीमारी लाग दवाईयों से ठीक न हो और जो काम हजार तरकीबों से ना बने उसे मशूर हिपनोटिस परफेसर बुखारी हिपनोटिसम के जादू से कर देते हैं विजनस में काम्याबी, मुकदमे में जीत तुश्मन पर फते और महभूब को अपने बस में करने के लिए ओ शाटाप, शाटाप, राट, रविश ये सब पैसा बनाने के स्टंट हैं हम भी पैसे के चक्कर में हैं बास अजमा कर देखे, शाट काम बन जाए दुनिया के काम हिपनोटिसम से नहीं बनते चमन साब और मैं इन बेकार बातों को बिल्कुल नहीं मानता आप माने ना माने ये कि बड़े-बड़े मान जाए तो क्या, वो मीता को हिपनोटाइज करके आपके ना वसीयत भी लेपात अलता है उफ, तुम तो हर बात को जोग की तरह बस चिपा की जाते हैं तुम अच्छा ये भी कर देखो, फरफैसर बखारी चार लीटर हो गया साब चार और डाल दो बाभू जी इसमें पांच ही लीडे राता है कोई बात नहीं, एक अंदर तीन बाहर डाल दो बाहर? या बाहर तुमको पैसे जमतलब ये पेट्रोल थे, जल्दी करो जल्दी करो पेट्रोल जादा आया बाभू जी, आया हो गया चार, हाँ साब हो गया आपकी जोड़ी सला मत रहे उत्त, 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 भाई तफसीर में जाने की सहमत न फरमाईए अधीजमन हम समझे हैं, मामला दौल तो सर से मुतालग है दुनिया में जगड़ा ही ती चीजों का होता है बुखारी साहब जर, जमीन और जन दरीचे शक, दरीचे शक तो आपके बस एक तुछ तरे जन याने के टोशी ज़को अपने बस में करना चाहते है ताके में शर याने के 5 लाख रुखे में मिले हैं दृईटे शक, दृईटे शक लेकिन बुखारी साहब आपने ये 5 लाख रुपेगा किसा कैसे जाना पकिर क्या नहीं जानते है हमें हर्टे आगाज सहिए जामें दास्तार कि बुग आ जानते बू आजाती है ना तो चलिए बुखारी साथ जल दी किजिए आहां आईये बुखारी साहब आईये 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 मिस्टर हैचर्ड प्रफेस्टर बुखारी गट गड़ेग अटत्ति लिमास घर उनेशाद मिज़ाद एकरान। ठीक है ठीक है काम की बास करूँ अग्दुबेश को हाथ मिलाने की इससक बख्षिये बंदा फर्वाद आहां ये नुक्ता अब हमारी समझ में आया कि हुजूर को हाथ मिलाने में इसास क्यों था आपके हाथ किसी के खुन और नाहत से आलूदा है मालूँ होता है कि प्रफेसर साहब दिन को भी चड़ा लिया करते हैं लेकिन मेरा हाथ किसी के खुन से आलूदा नहीं है तो फिर आप से हाथ मिलाने के बाद इस नाक्षिस के हाथ में खुन कहां से आटपका लेकिन मेरा हाथ की खुन साथ है इसमें कहीं खुन नजर नहीं आता है मुस्ताखि माफ अगर गयात की हकीकन भी आपको नजर आने लगे तो फिर एक अमीर और फकीर के निगाहें पुर तासीर में परकी क्या है आखाँ साफ नजर आगा है एक अलिशान मकार मकार में एक लंबा सा हॉल और हॉल के दर्म्यान में एक मेज और एक कुर्सी और कुर्सी पर एक जर्व फुर्फूमर आदमी उफ मिल्कुल यही हां जिसनो उस गुड़े के पिट में खंजर भूग लिया वो खारिक अगर हक्यकत आपको नागवार गुजरती है तो फिर हम तश्रीफ ले जाते हैं खुदा हापिस वास हो गई तसलिश नहीं अभी नहीं प्रफेसर सहाफ मैं आपकी रुहानी ताकत को समझ न सका मिजे इस चित्थी पर उस लड़की के दस्कोच चाहिए यंका यंका रंग रंगी ला मासं लेक चला एक दुलहन शो खसीना मुस्कुरा दी शो खसीना मुस्कुरा दी आज खुदा की पसं रंग रंगी ला मासं यंका शो खसीना मुस्कुरा दी शो खसीना मुस्कुरा दी आज खुदा की पसं रंग रंगी ला मौसं तो ये जिटी आपको आम खाने से गरस है या पेड़ गिनने से अगर हमारे इम के जोर से ये दूशी ता आपको खुद पाच लाख रुपे देता हो तो मैं उसमें से पचास हजार रुपे आपको देतूंगा नहीं, एक लाख, पचहत्तर हजार, सबालाख अगर हमारे इशारों पर ये नाजनी नाचते और गाते हुए दिवानवार हमारे साथ साथ इस कम्रे से बार चलियाए तो समझ ये सुलाएं कामियाबी हासल हो गई इस कम्रے से बाहर मैं समझानेग्या ये आपको एक सूल नही है ये वो नुकते हैं जिनको एहले दुनिया कम समझते है हमारी रूहानी ताकत क असर से कि नाजनीन हमारे साथ साथ इस कमरे से बाहर चलि आएगी हम इसे उस मकान में ले जाएंगे जहां तज़ोरी में रुपए मै। नाजनीन खामुशी के साथ तज़ोरी ख़ू के। और पांच लाख रुपए हमारे हवाले करदेगी और हम अपना हख experiencing काटकर बाकि के पौने चाहर लाक रुपे आप के हवाले कर देगी बस बस बखारी साथ आप जल्दी से वो मक्राथ इसी नगमा चेरिए तो है में चाहर ना हिसा मेरा भी है या परवर्दिगार उस्तावे खांद पीरे कमार ला खामी ला गबार जी चाहता है खीच नो तस्वीरा की क्या कहने माशाला इन पर तो उम्मी से भी ज्यादा असर हो गया क्या कहने माशाला नजर तीर आप की क्या कहने माशाला नजर तीर आप की जी चाहता है खीच नो तस्वीरा की क्या कहने माशाला नजर तीर आप की जी चाहता है खीच नो तस्वीरा की क्या कहने माशाला हम शहजादे दे मुन अगर्ण के नाज है दिल में हमारे तेरे ही दिल की आवाज है पोटों पे तेरा नाम है ये राग एक पयाम है चल दे यहां से दूर हम ढूंगा करे वहां ओए कातिल अदा है आज भी दिल गीराप की जी चाहता है खीच नो तस्वीराप की क्या कहने माशाला सम्झा खदारा अखटा इशारा अप्याने साथ तूपा में पाया हमने किनारा प्यार का स्याद हों की दूर है आजों में तो ही फूर है कहती है मेरे आर्जू है मेरे राज़दा अजिल का करार बन गई तन्वीराप की जी चाहता है कीच नो तस्वीराप की क्या करने माशला ये भी खबर है तुम हो किसी की जान मन फिर भी हमारा दिल है दिवाना गुल बदन क्या से दिलों की आस हो तुम दूर रहके पास हो लोगों के दिल का चैन हो और दिल की होपकार ओ लाई हमको खीच कर तासीराप की जी चाहता है कीच नो तस्वीराप की जी चाहता है कीच नो तस्वीराप की क्या कहने माशा अल्ला नजर तीराप की जी चाहता है कीच नो तस्वीराप की क्या कहने माशा अल्लाप की अब मैं आपको अपनी दुहानी ताकत का तमाशा दिखाता हूँ आपको कहों जाती है आपको कहों जाती है मारा मुझे लपड मारा मुझे लपड मारा जलाँ जर्राबक्तर और फौलाज की पेटिया पहनने वाले ठोकह है जर्राबक्तर और फौलाज की पेखने वाले ठुकेबाद अचिन सहाब, अगर मैं चाहूँ तो आप मेशी वक्त पढ़ सकता हूँ मैं जानता हूँ, लेकिन आप इतने बेवकुफ नहीं हैं मेरे मर्ते ही मीतादेवी के खिलाफ वो तमाम सबूत मेरा आदमी पुलिस के हवाले कर देगा और वो सबूत आपकी मीतादेवी को फांसी के तख्ते तक तहुचाने के लिए बहुत काफ दूँ अच्छा चिन सहाब, अगर आपको रुपय मिल जाए, तो मीता के खिलाफ जो तमाम सबूत है आपके पास, आप हमारे हवाले कर देंगे बेशक बेशक, पांच लाफ रुपया इनी सबूतों की दुख्यमत है कुछ कम नहीं करेंगे शर्मिंदा न कीजिए, ये बतलाएए कि रुपया कहां और कम मिलेगा अगर आप कहें तो मैं आज ही परशोदम बाबू इक घर पर पहुंच जाओं वहाने में कोई अतराज तो नहीं होगा आपको उत्तम बाबू, ना तो आप मुझे मार सकते हैं और ना आप मुझे पुलीस के हवाले कर सकते हैं फिर मुझे अतराज किस बात का हो सकता है आज शाम को आठ बज़े, मन्जूर? मन्जूर गट, वेरी गट अगरे दाजनो, तो शाक से चलो मिटा चलो मिटा ओ, माई गाट क्या मिली मैं सपना देख रहा हूँ मैं सपना नहीं, हकीकत हूँ यह आपकी कमर को क्या हुआ है यह रंग, यह रूस, यह जवानी और उस पर यह दाग क्या आपकी बच्पन से कमर तेड़ी है? नहीं गुलबदर नहीं कुछ देर पहले मैं अच्छा बला था अपने बास की खातिर एक लड़की को पकड़ने गया उस कमबक्त ने इतने जोर से मारा कि मेरी कमरी तेड़ी हो गई वहाँ है वो लड़की, मैं अभी उसकी कमर तेड़ी करती हूँ वो अपने प्रिसुम के साहे चेड़ी गई और उसने मिने काटा भी पाच लाग क्या बंदा परवर मैं अपने इल्म के जोर से आपको पचास लाग दिलवा सकता हूँ मेरी रूप की गहराईयों से एक सहर अंगेस नगमा फूटेगा अगर उस नगमे के मतनातिसी असर से मामूल मेरी तरफ खीची आए तो समझिए चारने काम बन गया और अगर हसना खुद मस्त होकर रक्स फरमाने लगे तो चारने में चारने और जोर दीजिए और हाँ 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 इसके बाद क्या होने वाला है वो अब मैं फरमाता हूँ कि अगर वो आप के रक्स में शामिल हो जाए तो आठाने में चारने और मिला दीए और अगर वो दिवानावार आपके साथ रक्स कर्ती आज़ी असगर से बाहर निकल जाय तो समझ दिजीजी का पूरे सोली हासिलो गई अप छ Gram जमन, उत्तम बाबू को इन दोस्तों को नहाइत इजट और एतरान वाले कमरे में बंद कर दो, जब तक हमें रुपया नहीं मिलेगा, ये लोग जमाने के तोर पर हमारे मेहान देखेंगे, बेशक बंद कर दीजे, नीता आपके चुंगल से बचकर अपने घर पहुंच गई ह अब हमें कोई फिकर नहीं है, हमारा फर्ज पूरा हुगा है मीता, घर जाने के बदले तुम मुझे कहां ने जा रही हो? मंदीर में क्यों? अच्छन बाबू की कैद में जाने के बाद, जब तुमसे मिलने के कोई उमीद न रही तो मैंने काली मां से मननत मांगी थी, कि अगर मेरा प्राद फिर से मुझे वापस मिल जाए तो हम दोनों पती-पत्नी के रूप में मां का आशिरवाद लेने आएंगे पती-पत्नी के रूप में? हाँ, उत्तम, आज मां काली को साक्षी बनाकर, तुम अपनी हाथ से मेरे मांग में सिंदूर भर दो, ताकि धरम के नजर में हम दोनों गुन्हेगार न रहे विवाहत स्त्री के मांग में सिंदूर भरने का अधिकार, सिर्फ उसके पती को होता है, मीता तुम ही तो मेरे पती हो, उत्तम, आज मां काली के सामने माला बदल कर, हम हमेशा के लिए एक दूसरे के हो जाएंगे काश ऐसा ही होता, पर तुम, तुम किसी की पत्नी हो, मीता मैं पत्नी तो हूँ, मगर तुम्हारी हूँ नहीं मीता, नहीं, सुनो, तुम उस घर की खोई हूई बहू हो, तुम्हारी रूपादीदी ने बताया है, के तुम वही मीता हो, जिसकी शादी हो चुकी है, सेर जी के बेटे महन के साथ, और मैं, मैं वह महन नहीं है अगर तुम वो मोहन नहीं तुम मैं भी वो मीता नहीं मैं तुम्हारे बगल जी नहीं सकती हो तुम जी नहीं सकते अब तुम्हारे साथ जीना मेरे लिए गुना है और तुम्हारे बगल जीना मेरे लिए भी गुना है मीता तुम किसी की आमानत हो तुम्हारा फर्ज है कि तुम अपने पती के घर में उसकी इज़त बन कर रहो और मेरा फर्ज है तुम्हे वहाँ पहुचा कर हमेशा के लिए तुम्हारी जिंदगी से दूर बहुत दूर चला जाओ नहीं उद्वन नहीं अब मेरे दामन पर आंसु बहा कर ना खुद गुनागार बनाओ ना मुझे गुनागार बनाओ चलो मीता, घर चलो चलती है, मगर तुम यहां से चले मेचाना मुझे जाना ही होगा चलो बभू राली, उत्तम बाबू उत्तम बाबू, आप लोग कहाँ चले गए थे? इन्हें माजी के पास ले जाओ कम्ला मालक इनकी तो आखे पथरा गई है आपका रास्ता देखते देखते मैं उन्हें आपी बुलाला की हूँ उत्तम बाबू, आप यहां से जाना क्यों चाते हैं? मैं इस घर को मंदिर और माजी और पिताजी को देवी देखता समझता हूँ जिन्हों ने हमें अपनाया, हम पर ऐसान किये मैं उनके ऐसान का बदला गद्दारी से नहीं चुका सकता गद्दारी? हाँ गद्दारी, इस घर की बहु से प्यार करके उनकी इज़त से खेलना गद्दारी नहीं तो और क्या है? प्यार ना सही, यूँ भी तो आप यहां रह सकते हैं कम से कम मैं दूर से आपको एक नजर देख दो लूँगी यह खाहिश तुमार लिए पाप है मीता यह दूर से देखने की तमन्ना दिल की आख को बजाएगी नहीं बल्के और भरकाएगी और एक दिन इस आग में इस घर की दुनिया जलकर राख हो जाएगी मगर आपके जाने से मेरे दिल की दुनिया जलकर राख हो जाएगी मीटा, मीटा, मेरी बहु पुमाई जी मेरे मुझ की बिता अरे, अब तब बाद में बरसों से बिछरे मिला दिये आप क्यो रूती हु पिती यह उतना बहु क्यों जा रहे है मुझ से रूट क्या है तो आप मन लोली जी ना तुम्हें अना बहु अब तो तुम्हारा भी इस घर पर इसना ही अतिकार, जितना मेरा मगर अब भू मेरी पास नहीं मानते अच्छा, हम दोनों भी इसकार मना लेंगे अब तो मुझ करादे मुझ करा लो, बदो अगर तुम्हारी सगी मानी तुम्ही इस तरह मारा होता तो क्या तुम घर छोड़की चले जाते है? नहीं माजी तो फिर फिर यही समझे न तुम्हें मैने नहीं तुम्हारी माने मारा है तो फिर मैं तुम्हारी मा की तरफ से मापी मान का नहीं पिताजी ऐसी बात नहीं है तो कैसी बात से यह मैं आपको बतानी सकता मैं आपको नहीं बताना चाहता हम बताओ नव बेखा, क्या बात है तुम्हे मेरी दिस हो बात ली है माजी कि मैं हाँ रहते हुए आपकी बहुत दूर नहीं रह सकता अगर यही बात है तो हम तुमाने श्यादी मीता से कर देंगे. माजी, तुम कितनी अच्छी हूँ. मगर ऐसा नहीं हो सकता माजी. क्यों? मीता की तरह करल अगर आपका क्खोया हो मोहन मिल जाए तो. अचिन का मामला खतम होते ही. मैं यहां से चरा जाओंगा. मैं यहां से चरा जाओंगा. मैं यहां से चरा जाओंगा. जोड़ चले हैं महसी को यादाए कभी तो मत रोना इस दिल को चसली दे लेना घबराए कभी तो मत रोना हम छोड़ चले हैं महसी को एक खाब सबेखा था हमने एक खाब सबेखा था हमने जब आख खुली तो तूट गया जब आख खुली तो तूट गया ये प्यार तुम्हें सपना बन कर तड़ पाए कभी तो मत रोना हम छोड़ चले हैं महसी को तुम मेरे ख्यालों में खोकर बरबाद न करना जीवन को बरबाद न करना जीवन को जब कोई सहे भी बात तुम्हें समझाए कभी तो मत रोना हम छोड़ चले हैं महसी को जीवन के सफर में तनहाई मुझे को तो न जिन्दा छोड़ेगी मुझे को तो न जिन्दा छोड़ेगी मरने की खबर ऐ जाने जिगर मिल जाए कभी तो मत रोना हम छोड़ चले हैं महसी को यादाए कभी तो मत रोना इसे दिन को तसली देने ना घबराए कभी तो मत रोना जाए कर दो तो मत रोना आई अचिन सहाफ यह आप ही का इंधिजार था यह अंधेरा क्यों है अभी उजाला हो जाएगा अचानक लाइट का फ्यूज खराब हो गया आप आने वाले थे इसलिए बिजली वाले को गुलाना मुनासिब नहीं समझाए गुड़ वरी गुड़ आप बहुत दूर आज़त वर को मैं जरा लाइट का फ्यूज ठीक कहलो तब तक आप पैसे गिंदीचे हां मुम्किन है आपने गलती से जादा रख दी हूं इसलिए गिल लेता हूं कमान चमान कमान आप इस तरह चुप चुप पर कहां जा रही हैं पली स्टेशन पली स्टेशन क्यों अपने आपको कानून के हवाले कर ले मैं समझा नहीं दुनिया की निगाहों में आपकी चासा की कासि हूं मुझे मेरी सजा मिलनी ही जाए अगर पुलिस में जाना ही था तो पहले को नहीं चली थी पहले इसकी ज़रूरत नहीं थी मेरे पास उत्तम बाबु का प्यार था इस घर का सहरा था माबाप की ममता थी मुझे अपनी जिंदगी से लगा हो था तो अब क्या होगी आपची अब ये सब कुछ मुझे से छीन चुका है उत्तम बाबु से घुझ मुझे खुनी समझकर मुझे नफरत करने लगे हैं और मैं उतके प्यार के बिना जिंदा ने रह सकते उत्तम बाबु और आपसे नफरत? मैं नहीं मान सकता क्यों नहीं, राम ने भी तो सिता पे शर्ट किया था और अपने बे गुनाई थाबिद करने के लिए सिता को अपनी परिक्षा देनी पड़ी थी मैं भी अपने आपको कानूं के हवाले करकर अपनी परिक्षा दूँगी और अपनी परिक्षा के बाद सीता को जिस तरह राम और उनका प्यार वापस मिला था मुझे भी पूरा विश्वास है कि मैं पुलिस के हवाले होकर अपने आपको बेगुना से ताबिद करूँगी और मुझे भी मेरा राम और उनका प्यार वापस मिल सकता है अगवान के घर देर हो सकता है अच्छन बाबू, वगर अंदेर नहीं पहस, मीता किसी हालत में भी पुलिस टेशन ना जाने पाएगे एंक्वारी होगी, घवाब बुलवाए जाएंगे, पुलिस गड़े मुर्दे उखाड़ेगी मीता देवी, मीता देवी, अगर मैं आपकी तरफ से उत्तम बाबू का दिल साफ कर दो तो यह आपसे नहीं होगा, जिस सच को आपने बार बार दोरा कर जूट बनाया है, उसे आप कैसे जुटलाएंगे? जो जुट को सच बना सकता है, उसे जुटला भी सकता है, आप जाकर उत्तम बाबू एक दुफ़ा मेरे पास भेज़ दीजिए मैं उनका जवाब जानती हो, अच्छन बाबू ये मुझे नहीं मालूम था, मेरे जखमों पर नमक न छिड़ा किर्शे साहब, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दीजिए मीता खुन ही है, इसलिए आप बदल गए है, ये मेरे दाती मामला है, मैं आप से कोई बैस नहीं करना चाहता है, आप अपने पैसे लिजिए और तश्रीब ले जाईए और अगर मैं ये कहूँ कि मीता ने खुन नहीं किया तो तो मैं कहूँगा कि आप साहसा जूट बोल रहे हैं, अगर मीता ने खुन नहीं किया तो वो सारे सुबूत आपको कैस मिले, सुबूत, हाँ, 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 हाँ अपनी सारी जायदा ट्रस्ट में देने का फैसला करते हैं इस फैसले की रूप से मुझे सिर्फ 500 रुपए महीना मिलते हैं लेकिन मेरी नज़र उनके पंगरा राख रुपए पर थी वह इसी सोच में था कि एक दिन पुद्रत ने मीता को रहमत का फुरिष्टा बना का हमारे अप्रेश दिन वो नौबरी की तलाश में थी और मेरे चचा ने उसे दूसरे दिन आने के लिए कहा मेरे लिए मैदान साफ हो गया और इससे पहले कि मेरे चचा मुझे अपनी दावल करके कानून का छुड़ा मेरी पीश में भॉंख दे माईने उनकी पीश में अच्छी चुड़ा कर दे जाए यह जाहिर था कि अपने चचा का वारिस होने के नाते पुलीस मुझ पर शक करेगी लेकिन मैंने फासी के फंदे से अपनी गर्दन बचाने के लिए एक दूसरी गर्दन का इंतजाम कर लिया था पुलीस नहीं जानती कि जिसे वो खुनी समझ रही है उसके मौगा वार्दाथ को पहुंचने से पहले ही फून उचुड़ा था पर शेरीफोन उठाएगी और रिसीवर पर उसकी उंग्लियों के निशान आ जाएंगी ऐसे ही सुबूत नंबर दो मुझे यकीन था कि मीता घबराग से मेरे चचा के पीट पर घुपे हुए चुरे की तरफ हाथ बढ़ाएगी यह हमरा फिला फोटो ले लीड़े सुबूत नंबर तीन मैंने नहाए ठंधर्दी से मीता का हाथ साथ करने के बहान है उसकी फून आलूदा हुम्लियों के निशान अपनी रुमाल पर लेड़े वाघ! जुआए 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 मैं तो मर जाओंगा लेकिन उस्तम को अपने साथ लेकर मरूगा इंस्पेकर जाओब गोली कोई मचला है इंसे के यह कोई गोली मचला गोली कोई ना चला है मकार लड़की और तुम मैं अधाद देता हूँ तुम्हारे एक्टिं की है अधाद लड़की तुमने मेरे कफंगा तो पूरा पूरा इंकजाम कर लिया है लेकिन इसके साथ तुम्हारी महबत का जनाजा भी उठेगा मा जी इने बचा लीजी उत्तम बाबू अच्चन से बाजी जीतना कोई खाला जी का घर नहीं है उत्तम तुम मुझे इस मकान के बाहर ले चलो मैं बाहर निकलकर तुमसे इसाब कर लूँगा चलो मुझे बाहर दिसाब को का पुमसE पुमसE मिए प्रटिक ढंद पुमसE Ne? Ne? Babu! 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 Hadi gel bir sebe, dök soku buna yine! Babu! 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 Uttam! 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 तिल पर एक बोज लेकर नहीं मर्चाबू उत्तम उत्तम मैं तेरा पाप में बाव मुझे अपनी बाव में थाव लो बेटा आपने जिगर का टुक्रा सब्चा, मैंने तुम्हें माँ भाव दोनों का प्याद दी, क्योंकि भगवान ने मेरा सब कुछ जीद कर तुम्हें मेरी जोनी में डार दिया आए मैं अभी आपे के पास मुआ को, मगर आप पहले अच्छे तो हो जाईए एक युग बीच जाने के बाद, मुझे ऐसा मालूम होता है, जैसे ये कल की बाद हो आसान के तुफान में, तु मेरे तूटे हुए दिल की धारस मत करा है और अपने माबाब को फूल कर, अपनी तोटली बोली में, मुझे बाबू कर कर पुकारने लगा और मेरा मन मो लिया, बस उसी मो प्यार ने मेरे फूट सी दिये मैंने तुझे नन्ने मुन्ने दूला के रूप में पाया मैं चाहता है जवानी में भी तुझे दूला के रूप में देखू ये तस्वीर देखिये, यही हना बच्पन का हुटतो भगवान के लिए बापव पर रहम कीजिए आप लोगों को तो सब कुछ मिल गया है मगर मेरा तो यही एक सहारा है बापव बापव देखिये, इस तस्वीर को देखिये पहचारवे और कोशिच कीजिए इस पाए इस देखिये, आँ तन conserve इस देखिये, आँ तन इस दिखिये इस जेखिये, पर फ़्ίνẩn तनave िक्यिए आपव पुटाव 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 पुटा दीर अज रखो बिटा, ऐसे महान आत्मा दूसरों को अधेरे से निकालने के लिए जन्मू लेते हैं कभी रामत के रूप में, कभी ईसा के रूप में, और कभी बाफू के रूप में महुरू महुरू महा महा राम के लोटने पर अयुद्या में 14 साल के बाद दिवाली आई थी, आज हमारे घर में भी 14 साल के बाद दिवाली आई है हमें तो एक जोड़ी की तलास थी, दोदू मिल गएं हुआ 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 क्या कहने माशा आल्ला नजर ती राप की क्या कहने माशा अल्ला नजर तीर आपकी जी चाहता है की चलू तस्वीर आपकी